हर हर महादेव, सावन का महीना शुरू हो चुका है और ऐसे में बारिश भी लगातार हो रही है। इसी वक्त आप देख सकते हैं कि गंगा का जल स्तर भी बहुत तेज़ी के साथ बढ़ने लगा है। कुछ ही दिनों में ऐसा देखा जाएगा कि घाटों का संपर्क जो है आपस में टूट जाएगा। तो आइए नज़ारा दिखाते हैं आपको Dashaswamedh Ghat का, मान महल घाट का और साथ ही साथ राजेंद्र प्रसाद घाट का कि किस प्रकार से वहाँ पर गंगा का जल स्तर जो बढ़ गया है, लोगों में कितनी प्रॉब्लम हो रही है।
बहुत ही ज़्यादा भीड़ होने वाली है, सावन का समय चल रहा है। आइए आपको धीरे धीरे लेकर के चलते हैं। इस समय हम लोग गदौलिया चौराहे पर हैं और आप भीड़ देख सकते हैं। अब ये देखिए, ये विश्वनाथ जी का प्रमुख द्वार है जिसको विश्वनाथ गली के नाम से भी जानते हैं। यहाँ से भी लंबी लाइन लगने वाली है। और इसके बाद ये देखिए, अभी यहाँ पर बैरिकेटिंग लगने वाली है, यानी कि बल्ली गाड़ करके बहुत ही लंबा एक लाइन लगने वाला। अभी तो रिसेंटली सावन शुरू हुआ है, जैसे जैसे आगे बढ़ेगा भीड़ बढ़ती जाएगी। और चूँकि सोमवार है कल, तो कल बहुत ज़्यादा भीड़ होने वाली है। कल के लिए अलग से प्रावधान, अलग से व्यवस्था करनी पड़ेगी, फोर्स बढ़ा दी जाएगी। और ये देखिए, हालांकि फ़िलहाल अभी उतना भीड़ नहीं है जितनी भीड़ की उम्मीद है, क्योंकि अभी इस बार क्या हुआ है कि उनसठ दिन का सावन है, तो इसलिए लोगों को आने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम मिल रहा है, तो इसीलिए भीड़ जो है वो डिवाइड हो गई है। आराम से जो भीड़ एक महीने में ही आती थी वो अब उनसठ दिन में, लगभग दो महीने में आएगी। तो इसकी वजह से काफ़ी राहत मिलेगी भक्तों को, और साथ ही साथ जो प्रबंधक हैं, यानी कि जो पुलिस फोर्स है, उनको भी काफ़ी राहत मिलेगी। जिनको एक महीने पूरा भरपूर मेहनत करना पड़ता था, अब वो आराम से इस चीज़ को डील कर सकते हैं। चलिए हम लोग Dashaswamedh Ghat की तरफ हैं और जैसे ही हम लोग गंगा जी के पास जाएंगे आपको नज़ारे दिखाएंगे। गंगा का जल स्तर दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है और यह जो है कि काफ़ी रिस्की भी है उनके लिए जिनको गंगा जी में स्नान करना है, और साथ ही साथ प्रशासन के लिए भी। जब गंगा की जी बढ़ जाती हैं तो जो घाट का संपर्क है वो टूट जाता है, मतलब कि एक घाट से आप दूसरे घाट पर नहीं जा सकते, तो ये प्रॉब्लम हो जाती है। फ़िलहाल के लिए देखिए कि दशाश्वमेध साइड का जो सभी अतिक्रमण है उसको हटा दिया गया है, चूँकि यहाँ पर कांवरियों के लिए रहने के लिए बढ़िया से स्पेस खाली कर दिया गया है ताकि वो इज़िली यहाँ पर रह सकें। और जस्ट आप सामने ही देख रहे होंगे कि शिविर भी बनाया गया है कि यहाँ पर कांवरिया आकर के आराम से रह सकते हैं, आराम कर सकते हैं। ये देखिए अस्थायी शिविर है, ठीक है। तो यहाँ पर आ, ये सिर्फ सावन तक ही बना रहेगा। यहाँ पर कांवरिया जो है कि आएंगे और आराम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर साफ साफ लिख गया है, लिख दिया गया है कि अस्थायी शिविर है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर आकर के ठहर गए और बाद में सोचे कि हम तो अस्थायी हैं। तो ये अस्थायी है, पहले नहीं था। ये देखिए पुलिस कमिश्नरेट वाराणसी लिखा हुआ है। और चलिए हम लोग बिल्कुल गंगा जी के पास चलते हैं और वहाँ पर दिखाएंगे।
फ़िलहाल आप देख सकते हैं कि बहुत ही कम भीड़ है, मतलब कि खैर कल तो सोमवार है तो सोमवार के दिन तो बहुत ज़्यादा भीड़ होगी डेफिनेटली, लेकिन सोमवार के दिन को छोड़ करके अगर आप दर्शन करना चाहते हैं तो अभी आ सकते हैं। अभी नॉर्मली दिन के हिसाब से ही भीड़ है। ये देखिए पूरा अतिक्रमण यहाँ से हटा दिया गया है, जो भी फालतू की दुकानें हैं सबको मना कर दिया गया है कि कोई भी फालतू की दुकान यहाँ पर नहीं लगाएगा, कोई भी किसी भी चीज़ का यहाँ पर दुकान नहीं खोलेगा। देख सकते हैं कि इजली शाम के वक्त का समय और पूरा दुकान यहाँ से हटा दिया गया है। कोई भीड़, कोई अतिक्रमण नहीं मांगता है, यहाँ पर सिर्फ जनता रहेगी और जो दर्शनाभिलाषी हैं वो रहेंगे। चाय वाले इनका कोई फिक्स शॉप नहीं होता, इसलिए इनको अलाउ किया गया है कि भाई थकान वगैरह है तो चाय पी सकते हैं। ये देखिए चाय वाले जा रहे हैं। और ये देखिए सामने गंगा जी दिखाई दे रही हैं। अभी कुछ दिन पहले ही गंगा का जल स्तर बहुत ही कम था और ऐसा सुना जा रहा है कि रोज़ करीब एक मीटर गंगा का जो जल स्तर है वो बढ़ रहा है। एक मीटर बहुत ज़्यादा होता है अगर डेली बढ़ रहा है तो ऐसे चार पाँच दिन में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर बढ़ने वाला है गंगा का जल स्तर। हालांकि बनारस में ही कम बारिश हो रही है, बट अदर जगह पे बारिश बहुत तेज़ी के साथ हो रही है, तो उधर से पानी का जो बहाव है वो छोड़ा जा रहा है। और जैसे ही कोई बांध वगैरह छोड़ा जाएगा, पानी बहुत ही ज़्यादा गंगा जी में जब आएगा तो पूरी सीढ़ियाँ डूब जाती हैं। आप देख सकते हैं कि ये जो अभी पुलिस, जल पुलिस दिख रही है ना, यहाँ पे जो शीशा ग्लास लगा हुआ है, ये पूरा डूब जाता है बारिश के समय, मतलब कि यहाँ तक पानी आ जाता है, जो नाव है बिल्कुल आगे तक आ जाती हैं। तो सीन ही ऐसा हो जाता है ना कि बनारस में जो है कि बाढ़ के समय बनारस में आने लायक नहीं होता है। जो लोग भी बनारस में आते हैं बाढ़ के समय बिल्कुल पछताते हैं, क्योंकि वो ना तो गंगा आरती का मज़ा ले पाते हैं और ना ही घाट का मज़ा ले पाते हैं। क्योंकि बनारस सबसे ज़्यादा फेमस है जिस चीज़ के लिए वो है घाट्स हैं, वो गंगा आरती है, है ना। तो अभी वक्त है करीब पंद्रह दिन आप आराम से आकर के घूम सकते हैं। ये देखिए अभी हम नीचे आपको लेकर के चलेंगे बिल्कुल गंगा जी के करीब में और आपको दिखाएंगे। देखिए आगे आप देख पा रहे होंगे कि जो नाव है ना वो बिल्कुल सामने आकर के लग गई हैं, क्योंकि पानी सामने तक भरा हुआ। अभी ये जो आप देख सकते हैं छतरी की तरह बनाया गया ना, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए आरती होती है, यहाँ पर ये ठीक यहाँ पर ये लोग आरती का के इंतज़ार में अभी से बैठे हुए हैं। अभी तीन चार घंटा ये लोग बैठे रहेंगे तब जा कर के आरती होगी। ये आगे की कुर्सी जो है कि लेकर के बैठे हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर आरती होती है ना, जब बाढ़ आती है तो ये भी डूब जाता है। फिलहाल में इस स्थान को देख लीजिए और जब बाढ़ आएगा तो भी मैं आपको ये स्थान दिखाऊंगा। और बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ पर आरती होती थी, कहाँ पर क्या होता था, सब कुछ जलमग्न हो जाता है। आने वाले समय में हो जाएगा डेफिनेटली, हर साल ऐसा होता रहता है। देखिए ये देख लीजिए। अच्छा ये जो छतरी है ना, ये उधर साइड से रिकॉर्ड करने में बहुत ही मज़ा देता है, एक बनारस का ये लुक देता है। ये देखिए सामने, सामने देखिए कैसे लोग नहा रहे हैं। ये सीढ़ियाँ, सीढ़ियों तक बिल्कुल पानी आ गया, लबालब भर गया इस समय। अब मतलब कि एक भी सीढ़ी खाली नहीं है, डायरेक्ट सीढ़ियों को टच कर रहा है पानी।
जो रेलिंग बना दी गई है आगे, उसके ऊपर भी हम चलेंगे, उसको भी कवर करेंगे, चूँकि रेलिंग बना दी गई है आगे ताकि कोई भी डूबे ना। अब जैसे जैसे जल, गंगा जी का जल स्तर बढ़ रहा है, लोगों के डूबने का चांसेस भी बढ़ जाता है। डेफिनेटली आप पिछले कई दिनों से ऐसा सुन रहे होंगे कि नहीं, लोग गंगा जी में डूब रहे हैं। इसी को देखते हुए गंगा जी में जो है कि बैरिकेटिंग भी कर दिया गया है। अगर आप अपने आप को सेफ रखना चाहते हैं तो इस बैरिकेटिंग के अंदर ही आपको नहाना चाहिए। ये देखिए, यहीं पर चेंजिंग रूम भी बना दिया गया है, अंदर है पानी में ही तैरता हुआ चेंजिंग रूम है। ये देखिए, इसके अंदर लोग नहा रहे हैं, काफ़ी इजी हो गया इसके अंदर नहाना। अभी ये जो बनाया गया था, ये जो है कि तैरता हुआ, ये पानी कितना हो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये देखिए, अभी हम भी इसके ऊपर से चढ़ के चलेंगे और देखेंगे आगे तक आपको ले जाकर के थोड़ा सा क्लोज भी दिखाएंगे। और सामने देखिए प्रयाग घाट लिखा हुआ है। शीतला माता का मंदिर भी यहीं पर बगल में स्थित है और हनुमान जी भी। और यहाँ से आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत नज़ारे हैं। ये देखिए, ये लोग नहा रहे हैं। एक स्विमिंग पूल की तरह बन गया है जब से ये बैरिकेटिंग लग गया है, थोड़ा सेफ भी हो गया है। और यहीं पर देखिए बिल्कुल किनारे ही पूरा डूबने जितना पानी हो गया है, पानी जब भर गया है, नहीं तो ये जो बैरिकेटिंग लगाया था वो कमर से भी कम पानी में ही लगाया गया था, लेकिन अब इसलिए लोग वहाँ पर डूब सकते हैं, इतना पानी भर गया है। और यह देख सकते हैं गंगा आरती के लिए लोग किस प्रकार से यहाँ पर समय का वेट कर रहे हैं। अभी से बैठ कर के तीन चार घंटा तक यहाँ पर बैठे रहेंगे, चूँकि उन्हें गंगा आरती देखनी है तो इतना समय आपको भी पहले लेकर के आना पड़ेगा अगर आपको आगे बैठना है तो। आइए आगे भी चलते हैं और आपको आगे के कुछ नज़ारे दिखाते हैं। इस चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हर हर महादेव लिख दीजिए। आगे भी कुछ आपको ऐसे ही नज़ारे से अपडेट करते रहेंगे हम। ये देखिए हर हर महादेव। अभी आप देख सकते हैं जो भीड़ है ना बिल्कुल कम है, सावन में तो इससे ज़्यादा ही भीड़ होनी चाहिए। गुब्बारा बेच रहे हैं घाटों पे, इस प्रकार से लोग बेचते रहते हैं ये गंगा जल के लिए, गंगा ले जाने, जल ले जाने के लिए। यहाँ पर देखिए जर्किन वगैरह है, फ़ोटो वगैरह खिंचवाने के लिए भी यहाँ पर डायरेक्ट आप फ़ोटो अपना प्राप्त कर सकते हैं। और वहीं पर देख सकते हैं कि ये जो लेफ्ट साइड में ये देखिए क्या रखा हुआ है यहाँ पर। देखिए I love that Om, I love India, ऐसे महाकाल, हर हर महादेव, इस प्रकार का आप खरीद सकते हैं अपना चाबी वाबी लटकाने के लिए। हैंगर टाइप का है अपने रूम में ले जाकर के लटकाने के लिए। और साथ ही साथ आप यहाँ पर गोदना वगैरह भी बनवा सकते हैं, टैटू वगैरह हाथ पे बनवाना है तो महिला चेंजिंग रूम यहाँ पर देखिए बनाया गया है।
ये भी जल्द का ही बनाया गया है। तो ये काफ़ी अच्छा कदम है वाराणसी नगर निगम के द्वारा लोगों को, ताकि लोग आराम से चेंज कर सकें। गंगा जी का लुत्फ़ अगर उठाना है, मज़ा लेना है तो सामने ये जो रैंप टाइप बना हुआ उसके ऊपर चढ़ के आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ ये देखिए फ़ोटो खिंचवाने के लिए देखिए इस प्रकार का फ़ोटो जो है कि आप तुरंत प्राप्त कर सकते हैं। वहाँ पर कैमरा वाले लोग रखे हुए हैं, देखिए अपना प्रिंटर वगैरह, तुरंत आपको फ़ोटो जो है कि कलर प्रिंट करके तुरंत दे देते हैं। और वहीं पर ये देखिए कुछ अपना प्रोडक्ट बेच रहे हैं। और चलिए ऊपर चलते हैं और यहाँ से गंगा जी का नज़ारा आपको दिखाते हैं। क्योंकि ये वाला हिस्सा भी बारिश में डूब ही जाता है, फ़िलहाल के लिए खाली है। आइए आपको दिखाते हैं। ये राजेंद्र प्रसाद घाट पर हम लोग धीरे धीरे पहुँच चुके हैं और ये देखिए पूरा टाइल्स युक्त कर दिया गया है, इसको बहुत ही खूबसूरत लगता है। और गंगा व्यू देखने के लिए यहाँ से आपको बहुत बेहतरीन दिखता है। अब देखिए ये इस पॉइंट से देखिए गंगा जी का अद्भुत नज़ारा, क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत देखने में लग रहा है।
उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।